हे गाइस, तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ पुडे की रेसिपी, यानी कि gulgule ki recipe. बिहार में इनको गुलगुले कहते हैं और यूपी में इनको पूड़े कहा जाता है।
अगर आपको मेरे रेसिपीज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो के नीचे दिया गया लाइक का बटन प्रेस करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले यहाँ पर एक कटोरी गुड़ लिया है मैंने और गुड़ को इस तरीके से काट लिया है और इसमें एक कटोरी पानी डालकर गुड़ को मेल्ट होने तक हमें पकाना है। आप चाहें तो गुड़ के बदले चीनी का इस्तेमाल भी यहाँ पर कर सकते हैं, बट ट्रेडिशनली इनको गुड़ से ही बनाया जाता है। तो ये देखिए मेल्ट हो गया है, इसको ठंडा कर लेते हैं। तो रूम टेम्परेचर तक ये ठंडा हो गया है और इसके बाद इसमें पहले हम एक कटोरी गेहूं का आटा डाल देंगे और इसको एक फोर्क की मदद से मिला लें। फोर्क से मिलाते हैं ना तो बहुत ही आसानी से ये मिल जाता है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है, लेकिन जो कंसिस्टेंसी है वो अभी थोड़ी सी पतली है। तो एक बार पहले हम इसको अच्छे से मिलाएंगे और उसके बाद इसमें थोड़ा आटा और ऐड करेंगे। तो ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें आधा कटोरी आटा मैं और ऐड कर रही हूँ। तो मतलब एक कटोरी गुड़, एक कटोरी पानी और डेढ़ कटोरी गेहूं का आटा एक परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बैटर बनाने के लिए हमें लगता है। ये एकदम परफेक्ट है। इसको हम एक दो चीज़ें इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने तिल डाल दिए हैं एक छोटा चम्मच, और साथ में ही कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, और ये थोड़ा सा इलायची पाउडर डाला है, और ये थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है बेकिंग पाउडर। इससे जो पूड़े हैं ना अंदर से एकदम सॉफ्ट बनते हैं। और ये एक पिंच नमक यहाँ पर डाल रही हूँ। वैसे ये मीठे होते हैं लेकिन नमक एक पिंच डालने से ना इसका टेस्ट बहुत एनहेंस होकर आता है, तो नमक आप इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो बस इसको द-, 10 से 15 मिनट के लिए हम साइड में रख देते हैं। और ये देखिए सेट हो गया है। इसके बाद हम इसमें ये यहाँ पर दो बड़े चम्मच भर के रूम टेम्परेचर का दूध डाल रहे हैं। दूध और बेकिंग पाउडर जब एक दूसरे के कांटेक्ट में आएंगे तो ये इसमें केमिकल रिएक्शन होगा और जिससे हमारे जो पूड़े हैं वो बहुत ही स्पंजी और सॉफ्ट बनेंगे अंदर से। तो इस तरीके से दो बड़े चम्मच दूध डालकर आप इसको मिला लें। और दूध का जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल होना चाहिए, मतलब एकदम डायरेक्ट फ्रिज से निकालकर आप दूध ना डालें। अच्छे से फेंट लेंगे इसको ताकि सारी जो चीज़ें हैं वो अच्छे से एक दूसरे में मिक्स हो जाएं। और बस अब हम इनको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने तेल रखा है गरम होने के लिए और ये हाथ को मैंने पानी से गीला किया है। तो आप इस तरीके से हाथ को गीला करें और थोड़ा-थोड़ा बैटर उठाकर इसमें डालें। जो तेल है वो मीडियम हॉट है, मतलब ना ही तो ज़्यादा गर्म है और ना ही तो ज़्यादा ठंडा है। तो इस तरीके से आप सारे जो पूड़े हैं वो एक बैच इस तरीके से डाल दें और उसके बाद एक छलनी या फिर पोनी जो भी आप इसको बोलते हैं, स्पैचुला की मदद से इनको टर्न करते हुए दोनों तरफ से अच्छे से सेक लें एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक। और ये देखिए बनकर तैयार हो गए हैं, है ना कितने आसान। बस मेज़रमेंट का आप ध्यान रखिए। पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।